Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to the video lectures of Digital Summer Pack Grade 1 and we are studying Mathematics. Today our topic is numbers from 21 to 30. भाई आज हमने 21 से लेकर 30 तक नंबर्स जो हैं उनके बारे में सीखना है कि आप इन्हें न्यूमरल्स और वर्ड्स में कैसे लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन की स्टेटमेंट समझते हैं, count the number of pencils and match with the correct numbers. अब अगर आप इधर ऑब्जर्व करें तो ये आपके सामने ये काउंटिंग लिखी हुई है in the form of numerals, बात समझ आ रही है। और अगर आप इधर इनको समझें, एक दफ़ा आप समझ लेंगे तो इंशाल्लाह आपको दोबारा नेक्स्ट जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो आप बासानी कर सकेंगे। अब इस बंडल को समझें, ये कितनी पेंसिल्स का बंडल है। अगर आप इनको काउंट करेंगे तो ये हमारे पास टेन पेंसिल्स का बंडल है। इसी तरह ये भी कितनी पेंसिल्स का बंडल होगा, ये भी टेन पेंसिल्स का। टेन और टेन मिले कितने बने भाई, टू टाइम टेन हो जाए तो ये किसको शो करेगा, ट्वेंटी को। और इसके साथ एक पेंसिल है तो इसका मतलब है ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन। ठीक है, इसी तरीके से देखो ये इस ट्वेंटी वन को इधर से मिलाया हुआ है, तो इधर आप देखें आपको वर्ड्स में ट्वेंटी वन कहां पर नजर आ रहा है, ट्वेंटी वन यहां पर। इसका मतलब है आपने इस पॉइंट को ट्वेंटी वन के साथ मिला देना था। क्लियर है मेरी बात? इसी तरीके से प्यारे बच्चों अब अगर दोबारा से अगर आप काउंट करें तो ये क्या है, ये दोनों बंडल्स आपको पता है ट्वेंटी को शो कर रहे हैं और ये टू पेंसिल्स मिली तो ट्वेंटी टू, इसका मतलब है इसको आपने इधर से यहां मिला देना है और ट्वेंटी टू तलाश करें कहां पर है, ट्वेंटी टू हमारे पास ये पॉइंट बन रहा है, तो आप क्या करेंगे इसको इस पॉइंट के साथ मिला देंगे। तो प्यारे बच्चों जिस तरीके से मैंने आपको समझाया है, आपने ये बंडल्स काउंट करने हैं और साथ में दी गई अलहदा से पेंसिल्स को काउंट करना है और आपने इनमें से वो नंबर तलाश करना है और आपस में मिला देना है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको नंबर्स के बारे में समझ आ रहा है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।